ओके फ्रेंड्स, देखिए अगर आप dream 11 यूज करते हैं और आपने कुछ दिनों से या कुछ महीनों से आप dream 11 यूज करना यहाँ पे करना शुरू कर दिए हैं और होता क्या है कि आपको कुछ चीज़ें नहीं समझ में आ रहा है। ओके फ्रेंड्स, देखिए अगर आप dream 11 यूज करते हैं और dream 11 यूज करने के साथ ही जब आप अपना टीम क्रिएट करते होंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल रहा होगा जो कि ऑलराउंडर में यहाँ पे शो हो रहा होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपने नया नया dream 11 खेलना शुरू किया है तो आपको बहुत सारा कन्फ्यूजन होगा, तो उसमें हम आपको सारा कन्फ्यूजन दूर करने वाले हैं, जिसमें कि एक ऑप्शन यहाँ पे नज़र आ रहा होगा ऑलराउंडर का और यहाँ पे सेलेक्ट 1 टू 4 All-Rounders, इसका क्या मतलब होता है और आपको यहाँ पे कितने ऑलराउंडर अपने टीम में dream 11 के टीम में रख सकते हैं और कितने को नहीं रख सकते हैं, ये सभी हम आपको जानकारी देने वाले हैं, जिससे कि आप एक अच्छी टीम बना सकते हैं अपने dream 11 के अकाउंट में। तो फ्रेंड्स, यहाँ का जो ऑप्शन जो आपको दिख रहा होगा सेलेक्ट 1 टू 4 All-Rounders, तो इसका मतलब है कि आप ऑलराउंडर में कम से कम एक प्लेयर रख सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आप 4 रख सकते हैं। जैसे आप एक अगर रखते हैं तो आपका एक भी यहाँ पे चल जाएगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पे आप चाहे तो एक से ज़्यादा 2 भी रख सकते हैं या 3 भी रख सकते हैं या 4 भी रख सकते हैं। 4 के अलावा आप यहाँ पे नहीं ज़्यादा रख सकते हैं। और आप यहाँ पे प्रीव्यू वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ तरह का इंटरफेस आपको ऑलराउंडर का ऑप्शन जो है यहाँ पे आपका ऑलराउंडर वाला प्लेयर्स यहाँ पे शो हो जाएगा। और यहाँ से बैक अगर आते हैं आप, बैक आने के साथ आप 3 भी रख सकते हैं और प्रीव्यू पे जाके प्रीव्यू पे जाके चेक कर सकते हैं। या तो इसका मतलब है कि आप यहाँ पे कम से कम आपको एक लेना ही पड़ेगा, एक आपको एक कम से कम एक, आप जो सोचिएगा इसको हम नहीं लेंगे तो आप यहाँ से आगे नहीं बढ़ सकते हैं, बढ़ तो जाएंगे पर आपको टीम यहाँ पे नहीं हो पाएगा। और उसके साथ ही यहाँ पे आपको क्या करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप 4 रख सकते हैं, चाहे तो आप 4 भी रख सकते हैं या 3 रख सकते हैं या 2 के साथ जा सकते हैं या 1 के साथ जा, जा सकते हैं। तो इस तरह से आपको समझ में आएगा कि आप यहाँ पे जो All-Rounders है वो कितना रख सकते हैं और इससे आपको क्या फ़ायदा होने वाला है।